नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Adarsh Dharam चैनल के आओ मानस पढ़ना सीखें के विषय में। पिछले अंक में हमने देखा कि भगवान शिव की बारात जा रही है, विवाह हो रहा है और उसमें अगर कोई लोकगीत न हो या मंगल गान न हो तो विवाह अधूरा सा लगता है। तो आज मैं प्रस्तुत कर रहा हूँ शिव गीत, शिव विवाह की तैयारी। चूँकि हम सब सबके तो परिवार होते हैं, कुछ तैयारी हमारी माताएं करती हैं, पिता करते हैं, भाई बहन और अन्य परिवार वाले करते हैं, परंतु भगवान शिव तो साक्षात परम ब्रह्म का एक हिस्सा हैं। उनके न माता न पिता, फिर उनकी शादी की तैयारी तो सिर्फ उनको ही करनी है। अतः एक लोकगीत उत्तर प्रदेश की भाषा अवधी भाषा में बनाने की कोशिश की है। इस गीत को लिखा भी मैंने है, गाया भी मैंने है। कुछ त्रुटियां भी होंगी क्योंकि इतना टाइम नहीं मिल पाया कि इसकी आ, जो है तर्ज को दोबारा देखा जा सके, लेकिन फिर भी उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को पसंद आएगा और ख़ासकर माताओं और बहनों को पसंद आना चाहिए। जैसा कि आप सबको पता है कि भगवान शिव सिर्फ अपने इष्ट देव भगवान राम के नाम का ही उच्चारण करते रहते हैं, अतः हमने तर्ज में भगवान राम का ही नाम लिया है और तर्ज है राम की कृपा से। तो भोले बाबा का होई अब बियाह राम की कृपा से, राम की कृपा से, राम की कृपा से, भोले जई हैं अब बारात राम की कृपा से। सब देवता हैं मिली कई आए, ब्रह्मा विष्णु स्तुति गाए, शिव जी करी हैं अब बियाह हो राम की कृपा से, शिव जी करी हैं अब बियाह राम की कृपा से। अब भगवान राम, वो भगवान शिव, जब भगवान राम ने उनको आज्ञा दे दी और सभी देवताओं ने उनसे प्रार्थना किया कि माता गौरा से आप शादी कर लें, उन्होंने बहुत दिन तपस्या किया है। भगवान शिव बोल देते हैं, हाँ कर देते हैं। अब सब तो बता बता करके स्तुति करके अपने अपने घर चले गए। अब शंकर जी की जान की आफत, अब वो शादी की तैयारी खुद ही करने के लिए इधर उधर भटकने लगे। तो शिव जी वहाँ से आगे चलते हैं। तो हुआ ते उठी ले हैं ईश्वरी महादेव, पंडित घर को जाए राम की कृपा से, राम की कृपा से। पंडिता दीन्यो ऊंचड़े बैठका, पंडिता दीन्यो उचड़े बैठका, पंडिताइनी पूछे लागी बात हो राम की कृपा से। पंडिताइनी पूछे लागी बात राम की कृपा से। कि तुम आहिउ जोगी रे सन्यासी, कि तुम आहिउ जोगी रे सन्यासी, की रे बाभन जी के पूत राम की कृपा से। की रे बाभन जी के पूत राम की कृपा से। कैसे पधार्यो हमरे घर माँ, कैसे पधार्यो हमरे घर माँ, आपन कारज बताओ राम की कृपा से। आपन कारज सुनाओ राम की कृपा से। अब जब पंडित जी के घर पहुंचते हैं सबसे पहले, तो पंडित जी उनको ऊंचा स्थान देते हैं बैठने के लिए, लेकिन पंडित जी तो बैठे रह गए। पंडिताइन पूछने लगी कि बताओ आप ये जटाएं बड़ी बड़ी रखे हो, तो या तो कोई आप योगी सन्यासी हो और या फिर तुम कोई ब्राह्मण के पुत्र हो कि इतनी बड़ी चोटी रख रखी है, कैसे हमारे घर में आज पधारे हो? तो भगवान शिव कहते हैं कि ना हम आहिन जोगी रे सन्यासी, नारे बाभन जी के पूत राम की कृपा से। नारे बाभन जी के पूत राम की कृपा से। हम तो आहिन ईसुरी महादेव, हम तो आहिन ईसुरी महादेव, गौरा विवाहन जाब हो राम की कृपा से। गौरा विवाहन जाब हो राम की कृपा से। सोने असरफी तोहे द्याबै पंडिता, सोने असरफी तोहे द्याबै पंडिता, अच्छी अच्छी सईती बताओ हो राम की कृपा से। अच्छी अच्छी सईती बताओ हो राम की कृपा से। अब पंडित जी ने अपना पत्रा पलटा और फिर उनको उनकी शादी की डेट बताई कि आजू एकादशी भ्वार दुआदशी, आजू एकादशी भ्वार दुआदशी, त्यारसी बना है बियाहू हो राम की कृपा से। राम की कृपा से, राम की कृपा से। भोला जई हैं अब बारात हो राम की कृपा से। भोले जई हैं अब बारात हो राम की कृपा से। तो हुमनाते उठी ले हैं ईसुरी महादेव, चली लोहरा घर जाई हो राम की कृपा से। चल लोहरा घर जाई हो राम की कृपा से। लोहरा दीन्यो उचड़े बैठका, लोहरा दीन्यो उचड़े बैठका, लोहराइनी पूछे लागी बात हो राम की कृपा से। कि तुम आहिउ जोगी रे सन्यासी, की रे बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। की रे बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। फिर वही वही प्रश्न है और भगवान शंकर को फिर से वही उत्तर देना पड़ता है कि ना हम आहिन जोगी रे सन्यासी, ना हम आहिन जोगी रे सन्यासी, नारे बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। हम तो आहिन ईसुरी महादेव, हम तो आहिन ईसुरी महादेव, गौरा बियाहन जाब हो राम की कृपा से। गौरा बियाहन जाब हो राम की कृपा से। सोने टकौना तोहे द्याबै लोहरा, सोने टकौना तोहे द्याबै लोहरा, अच्छा अच्छा कंकन बनाओ हो राम की कृपा से। अच्छा अच्छा कंकन बनाओ हो राम की कृपा से। अब भगवान शंकर का कंकन का भी उन्होंने बयाना दे दिया, तो उसके आगे फिर चलते हैं कि भाई शादी का मंडप कौन बनाएगा। तो मंडप बनाता है कारपेंटर। तो अब पहुंच गए बढ़ई के घर पे। तो हुआ नाते उठी ले हैं ईसुरी महादेव, हुआ नाते उठी ले हैं ईसुरी महादेव, चले बढ़ही घर जाई हो राम की कृपा से। चले बढ़ही घर जाई हो राम की कृपा से। बढ़ही दीन सी उचड़े बैठका, बढ़ही दीन सी उचड़े बैठका, बढ़हीनी पूछे लागी बात हो राम की कृपा से। बढ़हीनी पूछे लागी बात हो राम की कृपा से। कि तुम आहिउ जोगी रे सन्यासी, कि तुम आहिउ जोगी रे सन्यासी, की रे बामन जी के पूत राम की कृपा से। कि हो बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। अब वही प्रश्न और वही उत्तर। ना हम आहिन जोगी रे सन्यासी, ना हम आहिन जोगी रे सन्यासी, नारे बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। हम तो आहिन ईसुरी महादेव, हम तो आहिन ईसुरी महादेव, गौरा बियाहन जाब हो राम की कृपा से। गौरा बियाहन जाब हो राम की कृपा से। आजु एकादशी भ्वार दुआदशी, त्यारसी रचाहि बियाहू हो राम की कृपा से। सोने असरफी तोहे द्याहूँ बढ़ई, सोने असरफी तोहे द्याहूँ बढ़ई, अच्छा अच्छा मंडप बनाऊ हो राम की कृपा से। अच्छा अच्छा मंडप बनाऊ हो राम की कृपा से। अब बढ़ई भी बुक हो गया, लोहार से कंगन भी बुक हो गया, पंडित से साइत भी पूछ ली, तो अब उसके बाद में फिर किसके पास जाते हैं? भगवान शंकर अब सोचते हैं कि भाई मंडप का काम हो गया, तो अब मंडप के बाद में क्या बचता है कि मंडप को छाने वाला, मंडप तो लकड़ी का बना दिया कारपेंटर ने, लेकिन उसके ऊपर जो फूस रखता है, फूस रखने का काम जो ज़्यादातर देखो शादियों में सभी जातियों का कुछ न कुछ उसमें पार्टिसिपेशन होता है, कोई कुछ करता है, कोई कुछ करता है। इसीलिए कहते हैं ना कि शादी में सभी लोगों का, सभी जातियों का उसमें भाग होता है। तो अब जो फूस रखने का काम होता है वो पासी होते हैं, उनके पास जाते हैं। तो भगवान शंकर पासी के घर में पहुंचते हैं कि हुआ ते उठीले हैं ईसुरी महादेव, हुआ ते उठीले हैं ईसुरी महादेव, चल पासिया घर जाई हो राम की कृपा से। चले पसिया घर जाई हो राम की कृपा से। पसिया दीन सी उचड़े बैठका, पसिया दीन सी उचड़े बैठका, पासिनी पूछे लागी बात हो राम की कृपा से। कि तुम आहियो जोगी रे सन्यासी, की रे बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। की रे बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। ना हम आहिन जोगी रे सन्यासी, नारे बामन जी के पूत हो राम की कृपा से। हम तो आहिन ईसुरी महादेव, हम तो आहिन ईसुरी महादेव, गौरा बियाहन जाब हो राम की कृपा से। गौरा बियाहन जाब हो राम की कृपा से। आजु एकादशी भार दुआदशी, त्यारसी रचा है बियाहू हो राम की कृपा से। त्यारसी रचा है बियाहू हो राम की कृपा से। सोने असरफी तोहे द्याहूँ पसिया, सोने असरफी तोहे द्याहूँ पसिया, अच्छा अच्छा मंडप छवाउए राम की कृपा से। अच्छा अच्छा मंडप सजाऊ हो राम की कृपा से। अब उसके बाद भगवान शंकर पहुंचते हैं माली के घर और माली से कहते हैं कि पुष्प और मंडप को सजावट का काम आपका है। तो हुवनाते उठीले हैं ईसुरी महादेव, हुवनाते उठीले हैं ईसुरी महादेव, चली मालिया घर जाई हो राम की कृपा से। चले मालिया घर जाई हो राम की कृपा से। मलिया दीन्यो उचड़े बैठका, मलिया दीन्यो उचड़े बैठ का, मालिनी पूछे लागी बात हो, राम की कृपा से। कि तुम आहिउ जोगी रे सन्यासी, की रे बामन जी के पूत हो, राम की कृपा से। ना हम आहिन जोगी रे सन्यासी, नारे बामन जी के पूत हो, राम की कृपा से। हम तो आहिन ईसुरी महादेव, गौरा बियाहन जाब हो, राम की कृपा से। सोने टकौना तोहे द्याहो माली, सोने टकौना तोहे द्याहो माली, अच्छा अच्छा मंडप सजाऊ हो, राम की कृपा से। अच्छे अच्छे फूल सजाऊ हो, राम की कृपा से। आजु एकादशी भ्वार दुआदशी, त्यारसी रचाहे बियाहू हो, राम की कृपा से। भोले बाबा का होई अब बियाहू हो, राम की कृपा से। राम की कृपा से प्रभु, राम की कृपा से, राम की कृपा से हो, राम की कृपा से। भोले बाबा का होई अब बियाह हो, राम की कृपा से। बोल भगवान भोलेनाथ की जय।
लोकगीत हमारी भारतीय सभ्यता का आधार हैं। हम मानते हैं कि विवाह के समय राम सीता शिव पार्वती स्वरूप ही होते हैं हमारे वर वधू। इसलिए लोकगीतों में इनके नाम बार बार दोहराए जाते हैं। आशा है आपको हमारा ये प्रयास पसंद आया होगा।
तो ये था भोलेनाथ के विवाह की तैयारी का एक लोकगीत जो समर्पित है मेरी प्यारी दादी माँ के नाम पर। आशा है आपको पसंद आया होगा। तो बने रहिए आदर्श धर्म के साथ। Like and share the video, press bell icon, select option all.